I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
So hey guys, आज के ये वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि गाइस आप लोग monster fish तो खरीदते हैं, पर monster fish का प्राइस इतना हाई क्यों रहता है, मतलब शुरू से इतना हाई क्यों है प्राइस, इसके बारे में मैं आज दो लॉजिक बताऊंगा आप लोग को। दो लॉजिक जो प्रोबेबली इसके पीछे हो सकता है रीज़न। पर गाइस आप लोग मेरे को कमेंट करके बोलना कि गाइस मैं दो दो लॉजिक बताऊंगा, उसमें से सही कौन सा आप लोग को लगा। सो गाइस आज का वीडियो पूरा एंड तक देखना। आज का वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस बेसिकली अभी जो अभी दिन चल रहा है इस टाइम पे monster fish स्टार्टिंग प्राइस हो जाता है तीन सौ रुपया, मतलब एक पीस तीन सौ से मिलता है, जो कि है red tail catfish या फिर टाइगर शॉवेलनोस, आप लोग को पता होगा। बाकी arowana तो भाई छः सौ सात सौ से शुरू हो रहा है, उसके बाद ढाई लाख तीन लाख ऐसा चल जा रहा है, जो मतलब काली मंथन वगैरह होता है विथ सर्टिफिकेट एंड ऑल। पर इतना प्राइस क्यों जा रहा है? सपोज arapiama, arapiama ले रहे हैं तो आठ हज़ार नौ हज़ार लग जाएगा, एक sting ray ले रहे हैं तो ब्लैक डायमंड वाला अठारह हज़ार उन्नीस हज़ार लग जाएगा। पर क्यों, इसके पीछे रीज़न क्या है? तो गाइस पहला रीज़न जो है, जो मोस्ट प्रोबेबली यही रीज़न हो सकता है मेनली, कि भाई देखिए जब आप लोग monster fish को ब्रीड करेंगे तब आप लोग को ये समझ आएगा। पहला बात, monster fish breeding करने के लिए एक बहुत ही बड़ा रिवर या फिर पॉन्ड चाहिए होता है, बहुत बड़ा, स्पेशली फॉर arapiama या फिर alligator gar या फिर red tail catfish, ये सब के लिए स्पेशली बहुत ही बड़ा रिवर या फिर पॉन्ड चाहिए। कुछ कुछ monster fish सपोज arowana घर का पॉन्ड में मे भी ब्रीड हो सकते हैं अगर आप बहुत एक्सपर्ट है, पर बाकी arapiama वगैरह के लिए बहुत बड़ा रिवर टाइप का चाहिए, उसके बाद ब्रीड होगा। और ऐसा नहीं कि भाई जल्दी ब्रीड हो जाएगा, सालों साल रखने के बाद एक बड़ा साइज लगभग आठ नौ फुट होने के बाद वो लोग ब्रीड करता है। जब जब तक ये आठ नौ फुट होगा ना, आप लोग को इनको लाइफ फीडिंग देना होगा, जिसमें बहुत ही ज़्यादा खर्च होगा, मतलब इतना खर्च आप लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। इसलिए ये रीज़न हो सकता है पहला कि monster fish का प्राइस क्यों हाई है, क्योंकि इन लोग के पीछे इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा। उसके बाद रिवर कॉस्ट, पॉन्ड कॉस्ट आप लोग को बनाना होगा, उसके बाद ठीक से रखना होगा, ये मेनली एक कॉज हो सकते हैं जिसके कारण monster fish का प्राइस इतना हाई जा रहा है। उसके बाद देखिए सेल वगैरह तो उतना नहीं होगा, लोग लेने से पहले दो बार सोचेगा भाई लूँगा कि नहीं लूँगा, इसलिए प्राइस थोड़ा हाई जाता है। पर red tail catfish वगैरह देखिए आप लोग सपोज एक बड़ा सा एक्वेरियम सात आठ फीट का हो जाए तो रख सकते हैं, arowana भी सेम। पर आप लोग बोलेंगे भाई arapiama मैं रखूँगा एक्वेरियम पे, नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, रिवर मॉन्स्टर है। इसलिए गाइस ये पहला रीज़न है जिसके कारण जो प्राइसिंग है बहुत ही हाई जा रहा है। सेकेंडली जो रीज़न हो सकता है, monster fish सपोज arapiama का ही पहले बात करें, उसके बाद बाकी बोलता हूँ।
ये जो monster फिशेस होता है ना, बहुत ही बड़ा साइज़ का हो जाता है और इनकेस आप लोग को बहुत ही कम प्राइस में दे रहा है, सपोज आठ नौ हज़ार का फीस है, आठ सौ नौ सौ में दे रहा है, ऐसे तो देखने में सुंदर होता ही है। उसके बाद लोग जो है थोड़ा पैसा जमा के उसे ले लेंगे, ले तो लिया पर उसका फ्यूचर प्लान नहीं है भाई, वो arapiama को लेकर करूंगा क्या, जब आठ नौ फीट हो जाएगा तब क्या करेगा, नदी या फिर दामोदर या फिर गंगा में जाके छोड़ के आ जाएगा। फिर वो क्या करेगा, पूरा इकोसिस्टम को डैमेज करेगा। स्पेशली एक एग्जांपल दे रहा हूँ alligator gar का। alligator gar पार तो लिए, पर जब ये बड़ा हो जाएगा तब आप लोग क्या करेंगे, आपके पास पॉन्ड नहीं है, एक्वेरियम में नहीं रख पाएंगे, एक्वेरियम फोड़ के निकल जाएगा। आप क्या करेंगे, नदी में जाके छोड़ देंगे। वो क्या करेगा, पूरा इकोसिस्टम को डैमेज कर देगा, हर एक जो मछली है सबको खा लेगा, पूरा इकोसिस्टम बेसिकली डैमेज कर देगा। अगर बाई चांस कोई उस नदी में मतलब नहाने के लिए गया या फिर कोई काम करने गया ना, खत्म, पूरा खत्म कर देगा। इसलिए ये जो है बेसिकली थोड़ा प्राइसिंग ज़्यादा होता है, क्योंकि एक सिंपल लॉजिक आप लोग देखिए, आप लोग के पास अगर पैसा है आठ नौ हज़ार रुपया है एक arapiama खरीदने का, तो गाइस आप लोग के पास उतना पैसा और होगा ताकि आप लोग एक पॉन्ड बना सके। alligator gar के लिए मिनिमम टेन फीट पॉन्ड में चल जाएगा, पर arapiama के लिए नहीं, क्योंकि वो आठ नौ फीट तक चला जाता है। इसलिए आप लोग पॉन्ड भी एक बना पाएंगे। अगर ये लॉजिक पे चलेंगे तो बेसिकली ये रीज़न हो सकता है कि इसका प्राइस क्यों ज़्यादा है, क्योंकि अगर उतना प्राइस से खरीद पाएंगे तो उतना प्राइस से पॉन्ड रिवर जो भी हो जाए आप लोग बना भी पाएंगे। सो गाइस इसलिए ये हो सकता है कि monster fish का प्राइस ज़्यादा है। देखिए मेरे को बहुत कोई बोला था एलिगेटर का अपडेट दो, तो मैं बहुत जन को बोला मैं सेल कर दिया, तो बहुत ही क्वेश्चन आ रहा है इसके भाई सेल क्यों किया, ये क्यों किया, वो क्यों किया। तो एक सिंपल आंसर बताना चाहता हूँ, मैं अगर उसे एक्वेरियम में रखूंगा ओवरग्रो करेगा ही। मेरे पास अभी पूरा रेडी पॉन्ड नहीं है, हाँ मैं बोला हूँ मैं फ्यूचर में बनाऊंगा, मैं प्लान कर रहा हूँ अभी से, पर अभी मेरे पास इमीडिएट अगर वो बड़ा हो जाएगा उसे मैं छोड़ नहीं सकता, और अगर बड़ा हो जाएगा तो आप सेल भी नहीं कर सकते। उस टाइम पे मैं क्या करूँगा, उसे एक्वेरियम पे तो रख नहीं सकता, पॉन्ड नहीं है तो मेरे पास एक ही रास्ता बचा कि उसे कहीं छोड़ देना है। अगर छोड़ूंगा तो सिंपली इकोसिस्टम नष्ट हो जाएगा। उसके जगह मैं उसे एक दुकान में सेल किया, ऐसा नहीं किसी ऐसा अंजाम आदमी को दे दिया दुकान में कि आप दुकानदार अच्छा लोग देख के उसे देगा। तो यही रीज़न है मैं अपने एलिगेटर सेल किया। सो गाइस ये भी मैं बोलना चाहता हूँ, आप लोग अगर कोई भी monster fish ले रहे हैं एक बार पहले सोच ले कि आप लोग क्या पॉन्ड बिल्ड कर सकते हैं, या फिर आपके पास ऐसा अगर monster fish है ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, तीन चार फीट होगा, पाँच फीट होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा, उसके लिए एक बड़ा एक्वेरियम बना सकते हैं, तो ये एक बार सोच लीजिए, उसके बाद मॉन्स्टर खरीदिए। मॉन्स्टर खरीदना बड़ा बात नहीं, आप लोग बहुत दिन से पैसा जमाए arapiama खरीद लिए, पर arapiama जब सेल करेंगे वो पैसा उठेगा, तो आप लोग एक बार खुद सोचिए, आपके पास पॉन्ड नहीं है फिर आप लोग arapiama खरीदे, मैं भी ऐसा किया था, बहुत दिन से alligator gar के लिए पैसा जमाया पैसा जमाया, खरीद भी लिया, आप लोग को वीडियो भी दिखाया। पर गाइस उसके बाद मैं सोचा एक दिन अगर ये बड़ा हो जाएगा ज़्यादा, लगभग वो सात आठ इंच हो गया तो मेरे पास रहते, तब भी मैं सोचने लगा अगर ये ओवरग्रो कर गया तो मैं क्या करूं। तब मेरे पास फोर फीट टैंक भी नहीं था, मेरे पास एक टू फीट टैंक था। आप लोग को पता है मैं ये चैनल शुरू किया हूँ टू फीट टैंक से। उसके बाद धीरे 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 आया मैं इतना लेवल पे। उसके बाद और भी मैं भी जा सकता हूँ, मैं भी नहीं भी जा सकता हूँ, कुछ गारंटी नहीं है, पर उस टाइम पे उस मोमेंट पे मैं क्या करता। इसलिए गाइस आप लोग अगर खरीदे मॉन्स्टर एक बार सोच लेना। स्टिंगरे मेरे को पता है ब्लैक डायमंड बहुत ही कॉस्टली होता है, देखने में सुंदर भी होता है, उसे खरीदना भी बराबर नहीं है, पर उसके पीछे खर्चा, क्योंकि गाइस उसे daily to daily live feeding देना होगा। और लाइव फीडिंग सपोज उसका अगर आ, बच्चा हुआ तो इतना दिन से आप लोग छोटा से उसे बड़ा करेंगे लाइव फीडिंग करके, तो उसका बच्चा को मे बी आप लोग का लॉजिक से बोलिए आप लोग ज़्यादा प्राइस में सेल करेंगे, इसीलिए हो सकता है monster fish का प्राइस ज़्यादा है। और एक रीज़न जो सेकेंडली बोला कि गाइस अगर चीप में सब monster fish बेचना शुरू कर दिया, लोग खरीदेंगे, उसके बाद सीधा जाके छोड़ देंगे गंगा दामोदर पे। देखिए प्ले को लेके एक रिसेंटली केस हुआ था, आप लोग देखे होंगे, प्ले को ओवरग्रो कर दिया, छोड़ दिया। ऐसा बहुत बार आप लोग फेसबुक, न्यूज़पेपर्स इधर उधर देखे होंगे न्यूज़ में, प्ले को बड़ा हुआ छोड़ दिया, उसके बाद टाइटल दे रहा है फॉरेन मछली मिल गया है, इतना बड़ा उतना बड़ा। पर बेसिकली प्ले को क्या कर रहा है, डैमेज कर रहा है इकोसिस्टम को और कुछ नहीं। इसीलिए शायद कुछ दिन पहले एक न्यूज़ भी आया था, मेरे को वो पक्का खबर नहीं पता है कि इंडियन प्ले को बैन हो गया है, ऐसा एक न्यूज़ आया था, आप लोग को पता है तो बोल सकते हैं कमेंट करके, पर मेरे को ये पक्का खबर नहीं पता है। सो गाइस बेसिकली यही रीज़न है। आप लोग को इन दोनों में से कौन सा रीज़न सही लगा मेरे को कमेंट करके बोल सकते हैं। सो गाइस यही रीज़न हो सकता है, इससे बाहर कुछ और रीज़न नहीं होगा शायद। इससे बाहर भी अगर पता है तो भाई वो भी बोलिए कमेंट में, मेरे को भी जानकारी मिलेगा। मेरे को इन्फॉर्मेशन लेना हर टाइम पसंद है, नया नया इन्फॉर्मेशन आता है तो भाई बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत कोई मैं लास्ट वीडियो में बोला था आपके पास मिलता है कि नहीं, बहुत वो जो कार्ड दिया था तो भाई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया उसमें। बहुत कोई बोला हाँ इधर मिलता है, कम मिलता है, और कोई बोला है मेरे पास भी है पर एक दो तो ऐसा बहुत कोई बोला है, तो ये रिस्पॉन्स देख के अच्छा लगता है। तो गाइस रिस्पॉन्स कीजिए, मेरे को भी पसंद आता है। सो गाइस ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, लाइक के बिना कहीं मत जाना, और चैनल पर भी नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना, ऐसा और वीडियोस इन फ्यूचर रेगुलरली इसी चैनल में देखने के लिए। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.